नमस्कार भैया और बहनी, आज देखिए हम पढ़ने वाले हैं Blood Group के बारे में कि Blood Group होता क्या है, कैसे बनता है, कैसे आप अपना Blood Group पता लगा सकते हो, कैसे अपनी वाली का Blood Group पता लगा सकते हो, जानेंगे आज की इस वीडियो में। देखो ये सब आपको जानना बहुत ज़रूरी है क्योंकि आगे चल के मान लो अगर आपकी वाली नस उस काट ली तो आपको पता रहना चाहिए ना कि आप अपना खून दे सकते हो कि नहीं दे सकते। तो ये सब भी जानेंगे कि किसका खून आप ले सकते हो, किसको आप खून दे सकते हो, और ये आर एच फैक्टर क्या होता है साथ साथ लगे हाथ ये भी जान लेंगे। अब ये जो खून है यानी जो Blood Group है ये आपके फ्यूचर के हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आपके एग्जाम में ये आना एकदम 101% तय रहता है, ऐसे खड़े पूछ लेगा। तो इसलिए आज की वीडियो में जितना भी पाई पाई है Blood Group का वो सब आप जान लोगे, ये मेरी गारंटी है। आइए चलिए समझते हैं Blood Group के बारे में। देखो जो Blood Group रहता है इसकी भैया पहले इतिहास समझते हैं। तो इसकी खोज वोज होना चालू हुआ था 1900 से लेकर 1901 के बीच में। तो एक ठो मनाई थे, एक ठो साइंटिस्ट थे जिनका नाम था कार्ल और लैंड स्टेनर, यानी ये पूरा एक के मनाई थे कार्ल लैंड स्टेनर। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने ही सबसे पहले पता लगाया था कि जो हमारे शरीर के अंदर खून रहता है वो भैया खाली इसे लाले लाल नहीं रहता, उसके ग्रुप होते हैं, जैसे A group, B group, A B group, O group. तो इस तरीके से जो हमारा खून रहता है वो कई ग्रुप में रहता है, सबका खून एक ही नहीं रहता, सबका अलग अलग खून रहता है। तो इन्होंने ही सबसे पहले बताया था कार्ल लैंडस्टीनर ने। अब देखो कि ये जो हैं इन्होंने भैया बताया था कि जो हमारा खून है वो भैया रहता है ए बी ओ ग्रुप में, यानी जो हमारा खून रहता है उसे हम ए बी ओ ग्रुप कहते हैं। अब जैसे कुकुर बिलार छछुन्नर का अलग होगा, लेकिन हम लोग का क्या है ए बी ओ ग्रुप कहा जाता है उसे, ठीक है। अब ये जो है कार्ल लैंडस्टीनर, इन्होंने क्या किया था 1900 से लेकर 1901 के बीच में Blood Group की खोज करना चालू किए थे, उसमें खोज किए थे। लेकिन इनको जाकर 1930 में कहीं जाकर नोबेल पुरस्कार मिला। सोचो बेचारे इनको 30 साल इंतजार करना पड़ा। और वहीं एक ठो मनई आया जो कि 1902 में आया, यानी कि इन्हीं के 2 साल बाद आया, जिसका नाम था अल्फ्रेड वॉन डेस्केटेलो, पता नहीं का नाम है, देख लेना, ठीक है। इन्होंने क्या बताया कि भैया देखो आप तो बताए ए बी ओ ग्रुप रहता है, लेकिन एक साथ एक एक और ग्रुप रहता है जिसका नाम है ए बी ग्रुप, यानी देखोगे ना भैया लोग कहते हैं इनका ए बी पॉजिटिव है, तो वो चीज़ इन्होंने बताया। और अब देखो जो हमारा खून रहता है, अब आप सोचो कि भैया ये क्या बता रहे हो कि मतलब जो हमारा खून रहता है ना वो भैया कई प्रकार में रहता है, लगभग 8 प्रकार में रहता है। जैसे कहा जाता है ए पॉजिटिव, बी पॉजिटिव, ठीक है, A positive, A negative, B positive, B negative, A B positive, A B negative, O positive, O negative. तो इस तरीके से हमारा जो खून रहता है वो लगभग 8 हिस्सों में 8 प्रकार में रहता है। अब मूड़ी खजुआओगे यार, सोचोगे यार ये निगेटिव विगेटिव कहाँ से आ जाता है, पॉजिटिव, साथ साथ वो भी जानेंगे, लास्ट में जानेंगे। लेकिन बहुत से लोग सोच रहे होंगे कि अगर ये सारा चीज़ मुझे एक पीडीएफ के रूप में कहीं मिल जाता ना तो आनंद आ जाता, मेरा पेटो वटो एकदम झरने लगता, मतलब। तो ये जो पीडीएफ का लिंक है वो नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वो आप जाकर वहाँ से एकदम नोट्स एकदम लगे हाथ बना सकते हो। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले पढ़ लो तब जानो, ठीक है। देखो जो हमारा ब्लड रहता है यानी जो हमारा खून रहता है, उस खून में कई चीज़ें पाई जाती हैं, उसको हमने पिछली वीडियो में डिस्कस किया था। हमें Blood Group को अगर जानना है तो हमें केवल दो चीज़ के बारे में जानना पड़ेगा। एक तो हमारा जो खून रहता है उसके अंदर पाया जाता है प्लाज्मा और एक तो पाया जाता है आरबीसी।
आरबीसी जो रहता है उसे हम कहते हैं रेड ब्लड सेल्स, यानी कि जो आपका ये लाल लाल वाला खून है उसी को कहा जाता है आरबीसी। और यही जो हमारा पूरा खून होता है उसमें पचपन परसेंट लगभग प्लाज्मा पाया जाता है। तो अब ये जो प्लाज्मा होता है उसके अंदर पाया जाता है भैया एंटीबॉडीज़, और ये जो आरबीसी होता है उसके अंदर पाया जाता है एंटीजन, उसके ऊपर ही पाया जाता है। जैसे कि मान लो अगर ये, आ, मान लो अगर ये आरबीसी है, ठीक है, अगर मान लो ये आरबीसी है तो उसके ऊपर ऊपर ऐसे क्या पाया जाता है, एंटीजन पाया जाता है। अब वो सब यहाँ बना है, अभी मूड़ी मत खजुआओ, अभी आगे एकदम डिटेल समझते हैं। तो ये आरबीसी हो गया, उसके ऊपर एंटीजन पाया जाता है। वैसे प्लाज्मा पे एंटीबॉडी होता है, एंटीबॉडी जो रहता है ये प्लाज्मा के अंदर पाया जाता है। अब देखो ये जो एंटीबॉडी है और जो एंटीजन है ना, ये भी दो दो प्रकार के होते हैं। जैसे एंटीबॉडी हो गया, अगर Blood Group के बारे में पढ़ रहे हो तब दो, वैसे एंटीबॉडी कई प्रकार के होते हैं, जैसे ए एंटीबॉडी, बी एंटीबॉडी। वैसे एंटीजन भी दो प्रकार का होता है, ए एंटीजन, बी एंटीजन। जैसे Blood Group आठ प्रकार के होते हैं, ए बी, ए बी, ओ, इस तरीके से Blood Group आठ प्रकार के होते हैं। वैसे एंटीजन दो प्रकार का होता है, एक होता है ए, एक होता है बी। और जो प्लाज्मा होता है उसके अंदर जो एंटीबॉडी पाया जाता है वो ए और बी। मतलब अगर आपको Blood Group के बारे में समझना है तो उसमें वैसे तो एंटीबॉडी कई प्रकार के पाए जाते हैं, लेकिन अगर आप इस स्पेशल एक कैटेगरी में देखोगे तो ए बी केवल आपको पढ़ना है एंटीबॉडी के बारे में, ठीक है। अभी मूड़ी मत खजोना यार, देखो अभी एकदम आसान समझ में आ जाएगा। ये जो एंटीबॉडी और एंटीजन रहते हैं ये बनते हैं भाई प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट से जो हमारे शरीर में पाया जाता है। अब देखो समझते हैं कैसे हमारा Blood Group बनता है। तो देखो जो हमारा खून रहता है, जो आरबीसी रहता है, उसके ऊपर पाया जाता है एंटीजन। तो ये हमारा आरबीसी है, मान लीजिए लाल वाला खून है, उसके ऊपर देखोगे इसे पेड़ पेड़ टाइप का होगा। बहुत लोग कोरोना इसको समझ रहे थे, कोरोना नहीं है ये, ये भैया लाल वाला खून है और उसके ऊपर देखोगे इसे छोटे छोटे पौधा टाइप का होगा, पौधा भी नहीं है, ये एंटीजन है छोटे छोटे, ठीक है। एंटीजन ऐसे ऐसे आरबीसी के ऊपर लगे रहती है, आपको दिखे उखेगा नहीं, बहुत छोटे रहते हैं। ये जो एंटीजन रहता है, अगर आपके आरबीसी पे एंटीजन अगर ए है तो आपका खूनवा ए होगा, और अगर आपके आरबीसी पे एंटीजन बी है तो आपका खून के Blood Group बी होगा। और भगवती धारा अगर वहीं पर दोनों हो जाए ए और बी, तो आपका खूनवा का जो होगा वो ए बी हो जाएगा। और अगर आपके खून के ऊपर यानी आपके आरबीसी के ऊपर एक को एंटीजन वे नहीं है तो आपका खून ओ हो जाएगा। एक को नहीं है यानी कि उसका मतलब क्या है, जीरो एंटीजन है। तो अब साइंटिस्ट सोचे यार जीरो अगर लिखेंगे, ए बी लिख रहे हैं और उसमें जीरो ला देंगे दिक्कत हो जाएगी। तो सोचिए कौनो जीरो की तरह दिखता है ए बी सी डी में, तो देखिए हाँ ओ दिखता है, तो इसीलिए कहा जाता है कि ये ओ हो गया खून। अभी भी नहीं समझोगे, देखो अब समझ में आएगा। जो हमारा आरबीसी रहता है उसके ऊपर छोटे छोटे एंटीजन रहते हैं। अगर आपके आरबीसी के ऊपर ए एंटीजन है तो आपका खून का जो Blood Group है वो ए होगा। अगर आपके जो आरबीसी है उसके ऊपर बी एंटीजन है तो आपका जो Blood Group होगा वो बी होगा। अब ये जो ए एंटीजन रहता है वो कुछ इस तरीके से पेड़ की तरह दिखता है, और जो बी एंटीजन रहता है वो कुछ ऐसे ट्रायंगल तरह दिखता है। देखोगे ऐसे कहीं थोड़ा दिख रहा है ना, ये जो चौंक भाला वाला टाइप का है, तो इस तरीके से वो दिखता है।
तो ये देखोगे अगर ए एंटीजन लगा है तो आपका खून ए होगा और बी एंटीजन लगा है तो आपका खून बी ग्रुप होगा, ठीक है, बी Blood Group होगा। और देखोगे अगर यहाँ पर ये पेड़ों वाला भी लगा है, यहाँ ट्रायंगलों वाला भी लगा है, देखोगे चौक वाला भी लगा है, पेड़ वाला भी लगा है, तो यहाँ पर दोनों एंटीजन है, यानी ए वाला एंटीजन भी है, बी वाला एंटीजन भी है, तो आपका Blood Group हुआ ए बी हो जाएगा। और अगर देखोगे इसमें तो भैया ये वाला तो जो आरबीसी है वो तो पूरा नंगा है, इसके ऊपर कोनो एंटीजन में नहीं है। जब इसके ऊपर ना तो ए एंटीजन है ना तो बी एंटीजन है, यानी जीरो एंटीजन है, तो जीरो तो लिखा नहीं जाएगा भैया, इसलिए ओ कहा जाता है कि ये ओ Blood Group हो गया। तो इस तरीके से Blood Group डिसाइड किया जाता है। आपके आरबीसी के ऊपर जो एंटीजन लगा रहेगा वही आपका Blood Group हो जाएगा। अगर ए एंटीजन लगा तो A blood group, B antigen लगा है तो बी Blood Group. अब भगवती धरा दोनों लग जाए तो ए बी Blood Group, और अगर एक को नहीं लगा तो ओ Blood Group. यहाँ तक समझ में आया कि Blood Group बनता कैसे है। ये बच्चा वाला चीज़ है भैया, जो एंटीजन लगा है वही आपका Blood Group हो जाता है, बस इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। अब देखो जो हमारा Blood Group हुआ होता है ना, अब मैंने आपको बताया था कि जो हमारा हो, जो हमारा खून होता है उसके अंदर प्लाज्मा पाया जाता है, उसके अंदर एंटीबॉडीज़ भी पाया जाता है। तो ये जो एंटीबॉडी होता है कुछ इस तरीके से दिखता है, देखोगे थोड़ा वाई टाइप का दिख रहा है। तो ये एंटीबॉडीज़ बनती कैसे, क्या होती है, इसको समझते हैं। देखो जो हमारा एंटीजनवा होता है ना, ये अपने अगेंस्ट में एंटीबॉडी बनाता है। तो एंटीबॉडी ए और बी होती हैं। तो अगर यहाँ पर आपका एंटीजन ए है तो कौन सा एंटीबॉडी बनाएगा अपने अगेंस्ट में? तो भैया बी एंटीबॉडी बनाएगा, सिंपल सी बात है। अब ये एज एंटीजन है, देखो ये ए Blood Group है, यानी कि ये जो एंटीजन है ना, ये एंटीजन भी ए है, समझ गए ना। ए Blood Group का मतलब क्या है, एंटीजन यहाँ पर ए लगा, ये सारे ए एंटीजन है। तो ये जो ए एंटीजन है ये अपने अगेंस्ट में कौन सी एंटीबॉडी बनाएगा? अरे भाई ये बी बनाएगा, क्योंकि ए बी है यहाँ पर देखोगे एंटीबॉडी तो बी बनाएगा। अगर ए ही एंटीबॉडी बना लिया तो, तो सेम सेम हो गए। और जब अगर एंटीबॉडी और एंटीजन हुआ दोनों भगवती धरे सेम हो जाते हैं ना, तो दोनों मिला लड़ झगड़ खत्म हो जाते हैं। इसीलिए भगवान ने यहाँ पर जो अगर ए एंटीजन है तो बी एंटीबॉडी डाला है, समझ गए। और वैसे ही अगर मान लो यहाँ पर बी एंटीजन है तो एंटीबॉडी आपके शरीरिया में आपका जो इम्यून सिस्टम है ऑटोमेटिक जान जाएगा कि मेरा तो भैया जो है बी एंटीजन है, तो मेरे अंदर एंटीबॉडी कौन सी बनेगी, तो ए बनेगी, समझ गए ना। तो इस तरीके से कुछ हमारे शरीर के अंदर एंटीबॉडी बन जाती है। अब देखोगे यहाँ पर ये चीज़ हो गया। अगर अब आप सोचोगे ऐसा क्यों होता है, एक बार यार खुद दिमाग लगाओ। अगर एक रूम है उसमें अगर आप दो ही मेहरारू भेज देते हो, मेहरारू हैं दोनों, मतलब जेंडर सेम है, तो दोनों जनी लड़ झगड़ खत्म हो जाएंगे। और अगर एक आदमी और एक औरत को भेज दो, मतलब लड़ेंगे नहीं, उसका मतलब ये है, तो वहाँ पर लड़ झगड़ खत्म नहीं होंगे। तो वैसे यहाँ पर भी अगर दोनों मान लो ए हो गए, यानी दोनों मेहरारू हो जाते तो लड़ झगड़े खत्म हो जाते, इसलिए ए है तो ये वाला बी, ये वाला बी होगा तो ये वाला ए होगा। ये एंटीबॉडीज़, ये एंटीजन है। थोड़ा यार नमोम कन्फ्यूजन हो जाती है, लेकिन एकदम ध्यान ध्यान से सुनना, ठीक है। अब देखो यहाँ पर अगर ए बी वाला जो Blood Group है, अगर इसमें देखोगे तो ए एंटीजन भी है, बी एंटीजन भी है।
अब यहाँ पर क्या होगा कि जब दोनों एंटीजनवा हैं तो अगर आप ए एंटीबॉडी डालते तो ए वाला क्या करता, इससे लड़के ख़त्म हो जाता ए वाले से। अगर ए एंटीबॉडी रहता तो ये वाला ए वाले से लड़ ख़त्म हो जाता, और अगर बी एंटीबॉडी बन जाता तो इससे लड़ ख़त्म हो जाता। ये वाला अगर आता तो इससे लड़ ख़त्म हो जाता, ये वाला आता तो इससे लड़ ख़त्म हो जाता, तो लड़ाई झगड़ा चालू रहता है। इसीलिए जो ए बी वाला Blood Group रहता है तो रहता है उसमें कौनो भी एंटीबॉडी नहीं रहती। जो ए बी Blood Group रहता है उसमें एंटीबॉडी ये नहीं रहती, समझ गए। अब आते हैं ओ वाले के सामने। ओ वाले में देखो कि बेचारा टकला है, इसके ऊपर कोनो एंटीजनवे नहीं है, तो जब एंटीजनवे नहीं है तो कोनो से रिएक्ट तो नहीं करेगा, तो इसीलिए इसके अंदर दोनों एंटीबॉडी होती है, ए एंटीबॉडी भी बी एंटीबॉडी। जब दोनों एंटीबॉडी हैं तो इन दोनों किससे रिएक्ट करेंगे जब एंटीजनवे नहीं है, <laughs> समझ गए। तो इसलिए ओ वाले Blood Group में दोनों एंटीबॉडी रहती हैं। अब यहाँ पर साइंटिफिकली देखा गया था, मतलब बायोलॉजिकली हिसाब से देखा गया, साइंटिस्ट लोग बताए हैं कि अगर जिसका Blood Group ओ रहता है ना वो थोड़ा कम बीमार पड़ता है। ऐसा इसलिए क्योंकि उसके अंदर एंटीबॉडी दोनों मौजूद रहती हैं। एंटीबॉडी काम क्या होता है? एंटीबॉडी काम होता है कि मतलब बाहर से अगर कोनो गंदगी आ रही है, बैक्टीरिया आ गया, फिर लेटरिन करके हाथ धो नहीं धोले, खाना खा लिए तो गंदगी चली गई तो बीमार हो गए, तो उससे लड़ने का काम एंटीबॉडी करता है, समझ गए। तो जिसका ओ Blood Group है उसके अंदर तो दोनों एंटीबॉडी है तो वो कम बीमार पड़ेगा, लेकिन जिसका ए बी Blood Group है उसके अंदर एंटीबॉडी ये तो नहीं है तो वो थोड़ा ज़्यादा बीमार पड़ता है। इस मतलब बायोलॉजिकल हिसाब से देखा गया, अब पता लगा ये बॉडी वॉडी बना लिए खूब खाली की तरह तो थोड़ी ना उतना बीमार पड़ेंगे। तो इस तरीके से आपका कुछ Blood Group होता है। अगर आपको स्क्रीनशॉट लेना हो तो ले सकते हो, तो ले लिए होगे। अब Blood Group बताओ क्या होता है भैया, जो एंटीजन लगा रहेगा आपके आरबीसी पे वही आपका Blood Group है, सिंपल सी बात है। अब आप यहाँ पर मूड़ी खजुआ और सोचो कि ए वाला बी को क्यों नहीं चढ़ाया जाता। अगर मान लो ये वाला ए वाला खून है, अगर ये वाला मैं बी वाले को चढ़ा दूंगा, अब मान लो मेरा ए Blood Group है, मेरी वाली का बी Blood Group है। अब अगर मान लो वो नस उस काट ली फिर उसको खून देना पड़ेगा। अगर मान लो मेरा ए खून है और उसका बी है तो क्या मैं खून दे सकता हूँ? अरे भैया अगर मैं अपना खूनवा दे दूंगा तो ये तो जाएगा ही, साथ साथ ये भी चला जाएगा ना, साइंटिस्ट छांट के थोड़ी ना अलग कर पाएंगे, इसको अलग कर दें, इसको अलग कर दें, ये दोनों सतहों में चला जाएगा। और अगर ये दोनों सतहों में चला गया बी वाले में, तो देखोगे यहाँ पर क्या है, ये वाला एंटीजन ए है और ये वाला इसमें चला गया, यहाँ एंटीबॉडी ये ए है, दोनों मिला रिएक्ट कर जाएंगे। और जब दोनों मिला रिएक्ट कर जाएंगे ना तो आपका एंटीजन वो ख़त्म हो जाएगा। और जब ख़त्म हो जाएगा ना तो आपका जो खूनवा है वो जाम हो जाएगा नसीए के अंदर। सोचो क्या होगा फिर, तो आपकी वाली का और ज़्यादा खतरा हो जाएगा। इससे बढ़िया खूनवा देना ही मत अगर आपका ए है और उसका बी है, समझ गए। तो यहाँ पर है जो ए वाला खून रहता है वो हमेशा ए और ए बी को दे सकता है, और जो बी वाला रहता है वो बी और ए बी को दे सकता है, और जो ए बी वाला रहता है वो ए बी को दे सकता है, और जो ओ वाला रहता है बेचारा ये सबको खून दे सकता है, ए को भी दे सकता है, बी को भी दे सकता है, ए बी को भी दे सकता है, और साथ साथ ओ को भी दे सकता है, सबको खून ये दे सकता है बेचारा।
अब यहाँ पर आपको ध्यान देने की बात यह है कि खुनवा देते कैसे हैं, यानी कि कैसे पता चलेगा कि कैसे, मतलब क्या देखा जाता है तब खून दिया जाता है। ये देखो, तो देखो जब भी किसी को खून दिया जाता है तो जो खून देता है, यानी जो खून डोनेट करने वाला रहता है, जो खून डोनर रहता है, उसका हमेशा देखा जाता है एंटीजन। अब जैसे कि मान लो ये खून है, यानी ये आरबीसी है, तो मान लो ये वाला ए वाला खून दे रहा है तो उसका देखा जाएगा एंटीजन, और जो खून ले रहा है उसका देखा जाएगा एंटीबॉडीज़। ठीक है, तो जो भी खून देता है उसका एंटीजन देखा जाता है, जो खून लेता है उसका एंटीबॉडीज़ देखा जाता है। अब जैसे कि मान लो मेरी वाली नस काट ली है और उसको खून की ज़रूरत है और मैं उसको खून देने जा रहा हूँ, तो मेरा पहले एंटीजन देखा जाएगा, यानी कि मेरा Blood Group क्या है, Blood Group जो है वही मेरा एंटीजन रहेगा, तो मेरा पहला एंटीजन देखा जाएगा और जो जिसको खून दिया जा रहा है उसका एंटीबॉडी देखा जाएगा। समझ गए? तो आप देखोगे यहाँ पर जैसे कि मान लो मेरी वाली नस काट ली है और उसका Blood Group बी है और मेरा ए है। अब मैं चला उसको खून देने, अब मान लो मैं उसको खून देने गया तो डॉक्टर पहले क्या देखेगा, मेरा Blood Group क्या है, मेरा Blood Group जो होगा वही मेरा एंटीजन होगा, क्योंकि जो एंटीजन रहता है वही Blood Group रहता है। तो मेरा ब्लड, मेरा एंटीजन ए है। फिर मेरी वाली का देखेगा उसका एंटीबॉडी क्या है, क्योंकि वो खून ले रही है तो उसका एंटीबॉडी देखा जाएगा, तो उसका एंटीबॉडी देखा जाएगा ए है। तो आप जानते हो अगर ए और ए मिल गए, दोनों मिला लड़ के मूड फड़ौल कर लेंगे, ख़त्म हो जाएंगे। तो इसीलिए कभी भी ए वाला बी में नहीं चढ़ाया जा सकता, ए वाला ए में चढ़ाया जा सकता है या फिर ए बी में चढ़ाया जा सकता है। अब मूड़ी खजुआ कर अपने पेट से सोचो कि ए बी में चढ़ाया जा सकता है। तो यहाँ पर ध्यान देने की बात यह है कि ए वाला जो है वो ए बी में इसलिए चढ़ाया जा सकता है, अगर मान लो मेरा ए है, मेरी वाली का ए बी है, तो मैं खून दे सकता हूँ उसे। कैसे? क्योंकि देखो जब मेरा, मैं खून दूंगा तो मेरा एंटीजन देखेंगे, मेरा एंटीजन ए है, मेरी वाली का एंटीबॉडी देखेंगे तो मेरी वाली के में कोनो एंटीबॉडी ये नहीं है। क्यों? क्योंकि ए बी का कोई एंटीबॉडी नहीं होता। तो जब इसके पास कोनो एंटीबॉडी ये नहीं है तो भगवती धरा चाहे जिससे खून ले सकता है ये। क्यों खून ले सकता है सबसे? क्योंकि इसके पास एंटीबॉडी नहीं है। तो जो खून लेता है उसका एंटीबॉडी देखा जाता है। तो जब उसके पास एंटीबॉडी ये नहीं है तो कोनो रिएक्शन वाला चीज़ें नहीं है, तो वो सबसे ले सकता है खून। समझ गए ना? तो इस तरीके से खून लेन देन होता है। अब मान लो ओ वाला है, तो ये जो ओ वाला है ये किसी को भी बेचारा खून दे सकता है, बड़ा सीधा होता है। ओ वाला सबको खून इसलिए दे सकता है क्योंकि अगर ये खून दे रहा है तो इसका देखा जाएगा एंटीजन, लेकिन बेचारे के पास कोनो एंटीजन वे नहीं है। तो जब इसके पास कोनो एंटीजन वे नहीं है तो दूसरे के शरीर में जाकर कोनो रिएक्शन कर ही नहीं पाएगा। तो इसीलिए ओ वाला सबको खून दे सकता है। तो इस तरीके से भैया खून लेन देन होता है। अब हम समझते हैं आर एच फैक्टर के बारे में, और जिस जो भी इसमें बचा है ना उसको आप एक बार मैच करना, अपना दिमाग लगाना, मुड़ी खजुआ उजुआ देखना कि किस तरीके से बैठ रहा है। आर एच फैक्टर जो होता है ये क्या होता है? ये हमें बताता है कि भैया इनका खून पॉजिटिव है कि निगेटिव है। पॉजिटिव का मतलब ये होता है कि कहा जाता है ना कि इनका ए पॉजिटिव है, इनका बी पॉजिटिव है, इनका ए बी पॉजिटिव है, इनका ए बी निगेटिव है। तो ये आर एच फैक्टर बताता है।
अब जब भी खून लेन देन होता है ना तो उसमें पॉजिटिव निगेटिव भी देखा जाता है। अब वो कैसे होता है ये देखते हैं। जो आर एच फैक्टर है इसको 1940 में दुई मनाई यानी दुई साइंटिस्ट मिल किए थे, एक का नाम था वीनर, दूसरे का नाम था लैंडर स्टीनर। तो ये दोनों मिलकर किए थे और किस पर किए थे? किए थे रिसेस मंकी पर। रिसेस एक ठो बंदर होता है जिसकी गणियाँ लाल लाल होती है, उसी की बात की जा रही है। आपके घर और में आता होगा, लेक भाग जाता होगा कोनो चीज़, या फिर साड़ी उड़ी निकाल के पहन लेता होगा, वही रिसेस बंदर की बात की जा रही है। तो ये जो रिसेस बंदर है इसका ये लोग खून लिए और उसके बाद इस पर एक्सपेरिमेंट करना चालू किए। इस पर एक्सपेरिमेंट किए तो इन्होंने देखा कि भैया इसका जो खून है, तो इसके खून में इन्होंने ये देखा कि भैया मान लो इसका खून है, मान लो ये बंदरों का आरबीसी है, तो इसके खून में देखा कि मान लो ये वाला है, ये वाला एंटीजन है, यानी ए वाला एंटीजन है। इसके वाले में ए एंटीजन था, लेकिन साथ साथ कुछ ऐसे कहीं के भी मौजूद था। ये थोड़ा जैसे चरकोन्नेस नहीं लग रहा है, हाँ, तो इस तरीके से था। लेकिन अगर आप देखोगे बी वाला कुछ इस तरीके से दिखता है। तो उन्होंने कुछ नई चीज़ देखी उस बंदर के ब्लड में, कुछ इस तरीके से था। तो इसे जो वो साइंटिस्ट लोग थे उन्होंने दिया डी एंटीजन है ये, देखो थोड़ा डी तरीके का दिख रहा है ना, तो इसलिए इसको डी एंटीजन नाम दे दिया गया। तो अब हमारे ब्लड में कौन कौन से एंटीजन हो गए, एक तो ए, एक तो बी, एक तो डी एंटीजन हो गया। तो इन्होंने कहा कि भैया जिसके जिसके अंदर डी एंटीजन पाया जाएगा उसे हम कहेंगे आर एच पॉजिटिव, जिसके अंदर नहीं पाया जाएगा उसे हम कहेंगे आर एच निगेटिव। तो जैसे ही इन्होंने देखा कि एक बंदर के अंदर कुछ ऐसा पाया गया है, तो इन्होंने इन्होंने दोनों मिला खूब बंदर बुला लिए और उसके बाद सबका खुनवा निकाले और चेक किए। तो उन्होंने क्या देखा, उन्होंने ये देखा कि कुछ बंदर के अंदर ये बी वाला पाया जा रहा है, कुछ बंदर के अंदर ये ए वाला भी है, बी वाला भी है, बी वाला भी है, और देखा कुछ बंदर के अंदर मान लो बी वाला है तो साथ साथ ऐसे का कुछ है, यानी डी वाला भी है, तो ये वाला क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा बी पॉजिटिव। समझ गए, क्योंकि बी वाला है साथ में ये, तो बी पॉजिटिव हो जाएगा। अब मान लो ए है साथ में ये है, तो ये ए पॉजिटिव हो जाएगा। तो जिसमें ये रहता है डी एंटीजन उसे हम कहते हैं पॉजिटिव, जिसमें नहीं रहता निगेटिव। अब यहाँ पर आप देखोगे, अब इसमें आप देखो, इसमें देखो ये ए बी blood group है, लेकिन इसमें ये नहीं है, तो ये क्या है, ए बी निगेटिव। लेकिन अब हमने लगा दिया इसे तो ये ए बी पॉजिटिव हो गया। अब मान लो ये ओ है, तो ओ के ऊपर मान लो ये ऐसे मैं लगा देता हूँ तो ये ओ पॉजिटिव हो जाएगा, और नहीं जब लगा रहता है तो ये ओ निगेटिव रहता है। समझ गए। अब मान लो ये ए है, इसके ऊपर मैंने ऐसे लगा दिया तो ये ए पॉजिटिव हो गया, नहीं पहले ए निगेटिव था। समझ गए ना। तो यही होता है कि अगर जिस पे डी एंटीजन होता है तो वो आर एच पॉजिटिव होता है, नहीं तो आर एच निगेटिव रहता है अगर डी एंटीजन नहीं है। आर एच क्यों लिया गया, आर एच भैया रिसेस बंदर था इसलिए आर एच यहीं से ले लिया गया। तो जब blood group चेक होता है लिखा जाता है ना ए बी पॉजिटिव, पॉजिटिव का मतलब क्या है, आर एच पॉजिटिव, यानी कि आपके अंदर डी एंटीजन है।
अब यहाँ पर देखोगे जो ब्लड, जो पॉजिटिव वाले खून रहते हैं, जैसे मान लो जिसका आर एच पॉजिटिव है, जैसे जिसका ए पॉजिटिव है, जिसका बी पॉजिटिव है, तो जिसका पॉजिटिव खून रहता है वो केवल पॉजिटिव वाले को खून दे सकता है, लेकिन जिसका निगेटिव रहता है वो बेचारे दोनों खून दे सकता है, पॉजिटिव को भी निगेटिव को भी, ठीक है। अब यहाँ पर जो ओ निगेटिव रहता है वो भैया यूनिवर्सल डोनर रहता है, यानी कि यूनिवर्स में किसी को भी डोनेट कर सकता है खून। अब ऐसा क्यों? देखो ये ओ है लेकिन इसके ऊपर ये नहीं है, मान लो ये नहीं है, ठीक है, तो ये क्या है, ओ निगेटिव है, तो बेचारे के ऊपर कोनो भी एंटीजन में नहीं है। तो जब इसके ऊपर कोनो एंटीजन नहीं है तो जिसका खून दे देते हैं तो उसका एंटीजन देखा जाता है, बेचारे के पास कोनो एंटीजन नहीं है, तो अब ये दूसरे के बॉडी में जाकर रिएक्ट नहीं कर पाएगा कौन चीज़ से, तो ये सबको खून दिया जा सकता है ओ निगेटिव। तो ओ निगेटिव हमेशा यूनिवर्सल डोनर रहता है। और भगवती धारा ए बी पॉजिटिव नहीं, ये सबसे खून रिसीव कर सकता है। तो ए बी पॉजिटिव क्यों रिसीव कर सकता है? तो जो खून रिसीव करता है उसका हम देखते हैं, क्या देखते हैं, एंटीबॉडी देखते हैं। तो इसके पास एंटीबॉडी ये नहीं है तो ये किसी से भी खून ले सकता है, तो ये यूनिवर्सल रिसीवर होता है। तो इस तरीके से भैया कुछ खून लेन देन होता है। I hope आपको समझ में आ गया, पूरा क्लियर हो गया, यहाँ तक आप भी जान लोगे। और अगर आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, पीडीएफ फ्री में डाउनलोड कर सकते हो और अपनी नोट्स बना सकते हो। इतना कुछ आपके लिए कर रहा हूँ, एक लाइक तो कर देना। तो यहाँ पर होती वीडियो एंड, वीडियो पसंद है तो करिए अपने वाली के पास सेंड। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद और जय भारत।